Welcome to tech unlock. इस वीडियो में हम देखेंगे हमारा फर्स्ट practical, जिसमें हम देखेंगे Smaco program. हमारा फर्स्ट Smaco program देखेंगे हम इस practical में, जो है addition of two number. ठीक है, सबसे पहले मैं प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपको बताता हूँ, मतलब आपका प्रोग्राम का नेम क्या है। यहाँ पे देखिए, implement a menu driven simulator for hypothetical simple instruction computer that provides the following functionality. यहाँ पे देखिए, हमें हाइपोथेटिकल सिंपल इंस्ट्रक्शन computer बनाना है, जो क्या होता है यहाँ पे मेन्यू ड्रिवन प्रोग्राम के ज़रिए ऑपरेट होगा। ठीक है, कौन सी कौन सी फंक्शनैलिटी प्रोवाइड की जाएगी यहाँ पे मेन्यू ड्रिवन के द्वारा। यहाँ पे देखिए, फर्स्ट है आपका ए है आपका लोड, यानी फर्स्ट क्या होगा, loading of the program from file into memory. ठीक है, सबसे पहले हम प्रोग्राम क्या करेंगे, मतलब आपका जो भी स्मैको का प्रोग्राम है, Addition का प्रोग्राम, वो हम पहले एक फाइल में क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे, उसमें हम लिखेंगे और उसके बाद वो सेव करने के बाद फाइल आपकी सेकेंडरी मेमोरी में, यानी आपके इसी सेम फोल्डर में सेव होगी जहाँ पर भी आपका स्मैको का c program सेव होगा। ठीक है, तो वहीं पर हम वो Addition का प्रोग्राम भी सेव करेंगे और उसमें हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑपरेशन है यहाँ पे लोड करने का, मतलब loading program from file into memory. File से हम क्या करेंगे, प्रोग्राम मेन मेमोरी में अपने लोड करेंगे। नेक्स्ट देखिए बी ऑपरेशन, सेकंड ऑपरेशन क्या है, print, printing the program loaded in memory. Second operation है हमारा कि जो भी हमने प्रोग्राम मेमोरी में लोड किया है वो क्या करने का, प्रिंट करने का, मतलब आपके टर्मिनल पे हमें प्रिंट करना होगा। और थर्ड ऑपरेशन है यहाँ पे रन, रन यानी एग्जीक्यूट दी लोडेड प्रोग्राम, मतलब जो भी प्रोग्राम हमने लोड किया है वो डायरेक्टली क्या करने का, एग्जीक्यूट करने का। ठीक है, यहाँ पे देखिए the machine has the following instruction set comprising of following. यहाँ पे देखिए मशीन का इंस्ट्रक्शन सेट कैसा होगा आपके मशीन का, यहाँ पे जो हमने निमोनिक कोड देखे थे वही है यहाँ पे, मतलब निमोनिक ऑप कोड और मीनिंग जो हमने अब तक देखे थे डबल ज़ीरो से लेके वन ज़ीरो तक, मतलब डबल ज़ीरो का क्या ऑपरेशन होगा, स्टॉप होगा, ज़ीरो वन का Addition होगा, ज़ीरो टू का सब्ट्रैक्शन होगा, ज़ीरो थ्री का मल्टीप्लिकेशन होगा, ज़ीरो फोर का move to register, zero five का move to memory, zero six comparison, zero seven branch on condition, zero eight division, zero nine read and one zero क्या होगा, प्रिंट होगा। ये सभी टोटल इलेवन इंस्ट्रक्शन आपके क्या हो गए यहाँ पे एग्जीक्यूट होंगे। मतलब आपका प्रोग्राम क्या करेगा यहाँ पे, इन इलेवन इंस्ट्रक्शन का यूज करके आप क्या करेंगे, आपका प्रोग्राम रन करेंगे। ठीक है, कैसे करेंगे हम आगे देखेंगे। और हमारा क्या करने का है यहाँ पे, create a file containing a machine language code to find addition of first n number by using above instruction op code. ठीक है, यहाँ पे देखिए फर्स्ट एन नंबर के बजाय हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, टू नंबर ले रहे हैं। ठीक है, addition of two number का प्रोग्राम हम सिंपली क्या कर रहे हैं, रन करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपको प्रोग्राम रन करके दिखाता हूँ, उससे आपको आइडिया हो जाएगी कि प्रोग्राम कैसे वर्क करता है हमारा। यहाँ पर हमारा ऐड टू नाम का मैंने एक फाइल क्रिएट की है, ठीक है। यहाँ पर भी आप राइट क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट करके एम्प्टी डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं और उसे नाम दे सकते हैं जो भी आप देना चाहिए, ठीक है। ऐड टू करके मैंने एक नाम दिया है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट ऑपरेशन है हमारा। यहाँ पर आपको Addition का प्रोग्राम आपको पता है, ठीक है। मैं ठीक है, मैंने थेरोटिकली आपको एक्सप्लेन किया है इससे पहले, ठीक है। बोर्ड पे मैंने एक्सप्लेन किया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो वीडियो आप फिर से देखिए, ठीक है, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। सिंपल प्रोग्राम है, आपको पता है। ज़ीरो नाइन क्या होता है यहाँ पे, ज़ीरो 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 सेवन। यहाँ पे देखिए वन ज़ीरो ज़ीरो क्या है आपके लोकेशन काउंटर की वैल्यू है, मतलब आपके एड्रेस की वैल्यू है, जिस एड्रेस पे आपकी क्या हो रही है ये फर्स्ट इंस्ट्रक्शन आपकी एग्जीक्यूट हो रही है। यहाँ पे देखिए हंड्रेड पे कौन सी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही है आपकी, ये फर्स्ट, वन हंड्रेड वन पे ये सेकंड, वन हंड्रेड टू पे क्या हो रही है थर्ड, वन हंड्रेड थ्री पे ये हो रही है फोर्थ, और वन हंड्रेड फोर पे ये नेक्स्ट, और ऐसे करके आपके वन ज़ीरो सिक्स तक एग्जीक्यूट हो रही है, ठीक है। और ये लास्ट का माइनस वन हंड्रेड क्यों लिया है वो मैं आपको बाद में प्रोग्राम में बताऊंगा, ठीक है। आपको प्रोग्राम पता है, यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता, बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए ज़ीरो नाइन कमांड किस लिए यूज़ होती है, रीड करने के लिए। यहाँ पे ज़ीरो नाइन के बाद ये सिंगल जो है वो क्या होता है आपका सिंगल ऑप कोड होता है, ठीक है। सिंगल बिट का क्या होता है, ऑपरेंड वन होता है। और उसके बाद देखिए ये लास्ट के थ्री बिट किसके होते हैं आपके, ऑपरेंड टू के होते हैं, जो क्या होते हैं आपके मेमोरी के होते हैं, ठीक है। ज़ीरो नाइन इनपुट लेने के लिए होता है, आप इनपुट लेके यहाँ पे कहाँ पे स्टोर कर रहे हैं, ज़ीरो ज़ीरो सेवन इस मेमोरी लोकेशन पे, ठीक है। नेक्स्ट आप सेकंड वैल्यू लेंगे और वो कहाँ स्टोर करेंगे हम, ज़ीरो ज़ीरो एट को, ठीक है। पहली वैल्यू सेव करेंगे हम ज़ीरो ज़ीरो सेवन को, दूसरी करेंगे ज़ीरो ज़ीरो एट को, ठीक है। पहली जो ज़ीरो ज़ीरो सेवन की वैल्यू है वो कहाँ मूव करेंगे हम, हमारे फर्स्ट ए रजिस्टर में, ठीक है। उसके बाद देखिए ए रजिस्टर में मूव करने के बाद, ठीक है, यहाँ पर मैंने दूसरी फाइल क्रिएट की है, यहाँ पे आपको ठीक से समझ में आएगा। यहाँ पे देखिए सपोज मैंने ज़ीरो ज़ीरो सेवन में मूव कर दी वैल्यू फाइव और ज़ीरो ज़ीरो एट में मूव कर दी वैल्यू सिक्स, ठीक है, कीबोर्ड से इनपुट लिया। उसके बाद देखिए हमने ज़ीरो फोर से क्या करेंगे हम, मूव टू रजिस्टर, यानी रजिस्टर में वैल्यू क्या होगी, एंटर होगी। यहाँ पे क्या एग्जीक्यूट होगा, रजिस्टर वन, क्योंकि यहाँ पे कौन सी वैल्यू है, वन वैल्यू है, इसलिए ए रजिस्टर। ए रजिस्टर के लिए हम क्या कोड यूज़ करेंगे, वन यूज़ करेंगे। इज इक्वल्स टू क्या होगी यहाँ पे, मेमोरी ए रजिस्टर, यानी आपका ए रजिस्टर में क्या वैल्यू होगी आपकी, आपकी ज़ीरो ज़ीरो सेवन की वैल्यू, मतलब आपकी फाइव वैल्यू किस में स्टोर होगी आपकी ए रजिस्टर में। स्टोर होने के बाद हम क्या करते हैं, Addition करते हैं। Addition के लिए फर्स्ट इनपुट क्या होता है आपका ए रजिस्टर होता है, और सेकंड इनपुट क्या होता है आपका मेमोरी होता है। इस पूरे इंस्ट्रक्शन का क्या मीनिंग है, A register is equals to A register plus memory of zero zero eight, ठीक है। फर्स्ट यानी आपका ए रजिस्टर वो किस में ऐड होगा आपके ज़ीरो ज़ीरो एट में, और उसका रिजल्ट कहाँ पे स्टोर होगा आपका कंबाइंड रिजल्ट उसका कहाँ पे स्टोर होगा, ए रजिस्टर में, ठीक है। फाइव प्लस सिक्स कितने हो गए, इलेवन, वो कहाँ पे स्टोर होंगे आपके ए रजिस्टर, मतलब रजिस्टर ऑफ वन में स्टोर होंगे, ठीक है। और नेक्स्ट अगर हमें प्रिंट करना है तो हम डायरेक्टली रजिस्टर प्रिंट नहीं कर सकते। वन ज़ीरो यानी हम प्रिंट करने के लिए यूज़ करते हैं, जिसका आउटपुट क्या होता है ऑलवेज, मतलब जो हमें प्रिंट करना है वो ऑलवेज क्या होता है, मेमोरी लोकेशन होता है। जो क्या है यहाँ पे मैंने दिया है ज़ीरो ज़ीरो सेवन, इस वजह से मुझे वो किसी मेमोरी लोकेशन में कॉपी करना पड़ेगा। इस वजह से यहाँ पे ज़ीरो फाइव लिया है मूव टू मेमोरी, और वन लिया है यहाँ पे मतलब ए रजिस्टर, और आगे लिया है ज़ीरो ज़ीरो सेवन, मतलब आपका ए रजिस्टर की वैल्यू कहाँ मूव होगी आपके ज़ीरो ज़ीरो सेवन इस मेमोरी में, और वही हम क्या करेंगे वन ज़ीरो इस इंस्ट्रक्शन से हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं। ठीक है, सिंपल प्रोग्राम है। अब अगर आपको यहाँ पे समझ में नहीं आया तो मैंने थेरी थेरोटिकली एक्सप्लेन किया है वाइट बोर्ड पे, वहाँ पे आप जाके वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ठीक है, हम वन बाय वन देखते हैं अब एग्जीक्यूशन, प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन देखेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। हम पहले प्रोग्राम रन करेंगे, उसके बाद मैं आपको वन बाय वन इसकी कोडिंग का एक्सप्लेनेशन दूंगा। ठीक है, रन करते हैं यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन इन टर्मिनल्स, उसके बाद c program रन करने के लिए जी सी सी टाइप करेंगे हम, क्योंकि ये सी कंपाइलर यूज़ करता है, क्योंकि आपका सी कोड है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए हमारे प्रोग्राम का नाम है master smaco डॉट सी। ये एक मास्टर प्रोग्राम है, इसका, इसके लिए आप कोई भी इनपुट फाइल दे सकते हैं। ठीक है, Addition का, Addition का प्रोग्राम दे सकते हैं आप इसे इनपुट फाइल, उसके बाद सब्ट्रैक्शन का दे सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन का दे सकते हैं, मैक्सिमम ऑफ टू नंबर का दे सकते हैं। ठीक है, इनपुट फाइल सिर्फ आपकी चेंज होगी, ये प्रोग्राम आपका सेम रहेगा। ठीक है, क्योंकि ये मास्टर प्रोग्राम है, सभी इनपुट फाइल ये क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। ठीक है, मैं रन करके दिखाता हूँ आपको, उससे आपको समझ में आ जाएगा। Dot slash A dot out, इससे क्या होगा, आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए तीन वैल्यू दे रहा है, क्या हो रहा है आपका मेनू प्रिंट हो रहा है, लोड प्रिंट एंड रन, क्योंकि आपका प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या था यहाँ पे, तीन वैल्यू प्रिंट होनी चाहिए, मतलब आपका मेनू में क्या प्रिंट होना चाहिए, load print and run. Load क्यों हो रहा है यहाँ पे, मतलब लोड फंक्शन क्या करेगा, प्रोग्राम मेमोरी में लोड करेगा। प्रिंट क्या करेगा, जो भी लोडेड प्रोग्राम है वो प्रिंट करेगा मेमोरी से। और रन क्या करेगा, आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा, मतलब आपका जो भी ऑपरेशन होगा वो परफॉर्म होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए मैं लोड कर देता हूँ। लोड करने के लिए हम कौन सी फाइल देंगे, जो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ये मैंने एक्स्ट्रा लिखा है, वो एक्सप्लेन की हुई फाइल नहीं देंगे हम, कौन सी फाइल देंगे, ये सिंपल फाइल देंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये फाइल का नाम क्या है, ऐड टू। ठीक है, ऐड टू। ठीक है, फाइल लोडेड सक्सेसफुली, ये मैसेज प्रिंट हुआ है। नेक्स्ट देखिए हम प्रिंट ऑपरेशन करेंगे। प्रिंट करने पर आपका जो भी प्रोग्राम है वो एज इट इज़ क्या होता है यहाँ पे प्रिंट होता है। नेक्स्ट देखिए हम प्रोग्राम रन करेंगे। एंड चूज नंबर पूछ रहा है, मतलब चॉइस, चॉइस आपकी जो भी है वो आप पूछ रहा है। ठीक है, थर्ड चॉइस लिखते हैं हम रन। रन करने के लिए थ्री दबा दिया। उसके बाद देखिए मैंने वैल्यू ली सपोज यहाँ पर मैंने जो एग्जांपल लिया है वही वैल्यू लेता हूँ मैं। यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू ली मैंने फाइव और सेकंड वैल्यू ली मैंने सिक्स। फाइव एंड सिक्स की Addition कितनी होगी आपकी? इलेवन। आंसर इज क्या आएगा आपका? इलेवन। ठीक है, समझ में आ रहा है प्रोग्राम कैसे रन हुआ है। और यहाँ पे फोर्थ कंडीशन मतलब फोर्थ चॉइस किसकी है यहाँ पे? एग्जिट करने के लिए। प्रोग्राम क्या होगा यहाँ पे? एग्जिट होगा। ठीक है, सिंपल ऑपरेशन है, load, print and run and exit. चार ऑपरेशन दिए हैं, पहले फाइल लोड करने के लिए, दूसरी प्रिंट करने के लिए आपके टर्मिनल पे, और तीसरी प्रोग्राम रन करने के लिए, और चौथी आपका प्रोग्राम से एग्जिट करने के लिए। ठीक है, वन बाय वन मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे देखिए, बाकी ये ऑपरेशन आपको पता है, जैसे हमने पढ़ा है हमने अब तक वैसे ही ऑपरेशन है ये सभी। ठीक है, डबल ज़ीरो से लेके वन ज़ीरो तक। ठीक है, फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारे header file hash include S T D I O dot H. S T D I O का क्या मतलब है? स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फंक्शन हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, स्कैन एफ प्रिंट एफ जो भी होंगे उसके लिए हम ये हेडर फाइल यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपकी S T D lib dot H. ठीक है, स्टैंडर्ड लाइब्रेरी फंक्शन हमें इसकी वजह से लिखने के लिए, मतलब इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक फंक्शन लिया है स्पेशल एग्जिट ऑफ ज़ीरो। ठीक है, आगे मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखिए एग्जिट ऑफ ज़ीरो यूज़ किया है, जिसके लिए हमें ये लाइब्रेरी फाइल, ये हेडर फाइल हमें लगती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा, हमने यहाँ पे चार फंक्शन लिए हैं। ठीक है, फर्स्ट है हमारा print option, print option, next है हमारा प्रिंट, नेक्स्ट है रन और नेक्स्ट है लोड। ठीक है, प्रिंट, रन एंड लोड, ये तीन ऑपरेशन आपके इस तीन फंक्शन के लिए हमने लिए हैं separate, load, print and run operation के लिए। लेकिन एक फंक्शन लिया है हमने प्रिंट ऑप्शन। प्रिंट ऑप्शन क्यों लिया है? क्योंकि ये जो ऑप्शन है वो हमें टर्मिनल पे डिस्प्ले भी करने होंगे, क्योंकि कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, मतलब यहाँ पे देखिए, जैसे हम प्रोग्राम रन करते हैं dot slash A dot out से, तो ये क्या होता है हमारे प्रिंट स्क्रीन पे क्या होता है, हमारे टर्मिनल पे डिस्प्ले होते हैं। ठीक है, चारों फंक्शन ये किस फंक्शन में होंगे आपके, इस प्रिंट ऑप्शन इस फंक्शन में होंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे सिंपली इनिशियलाइज किया है, इंटीजर ऑपरेशन किया है, ऑपरेंड वन किया है, ऑपरेंड टू किया है। ठीक है, मैं बताता हूँ आपको आगे operation operand one operand two क्यों लिया है। नेक्स्ट देखिए, ऑप कोड लिया है, ऑप कोड ठीक है, आगे मैं बताऊंगा आपको ऑप कोड क्यों यूज़ किया है, जब उसका यूज़ आएगा आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए सी कोड लिया है, यानी आपका कंडीशन कोड लिया है। यहाँ पे अरे लिया है और वैल्यू दी है यहाँ पे सेवन। ठीक है, आपको पता है आपके कंडीशन कोड कौन से कौन से होते हैं। फर्स्ट कंडीशन कोड होता है आपका लेस देन। ठीक है, लेस देन का कोड क्या होता है, वन, यानी क्या होता है आपका, फर्स्ट होता है आपका लेस देन, नेक्स्ट सेकंड होता है आपका लेस देन और इक्वल्स टू, नेक्स्ट होता है थर्ड आपका कंडीशन कोड होता है इक्वल्स टू, जिसे हम ई क्यू कहते हैं। फोर्थ होता है आपका ग्रेटर देन और फिफ्थ नंबर का होता है आपका ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, और सिक्स नंबर का होता है आपका एनी, ठीक है। सिक्स नंबर का आपको पता है जो ऑलवेज क्या होता है, ऑलवेज वन ही होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे सेवन क्यों यूज़ किया है, क्योंकि हमारे टोटल कंडीशन कोड कितने होते हैं, सिक्स ही होते हैं, ठीक है। यहाँ पे सेवन यूज़ क्यों किया है, यहाँ पे देखिए आपकी अरे की इंडेक्स की पोजीशन ऑलवेज कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है। मतलब ये जीरो हम क्या करेंगे, यहाँ पे काउंट नहीं करेंगे, लेकिन हमें वो लिखना पड़ेगा, इनिशलाइज करना पड़ेगा, इस वजह से यहाँ पे फर्स्ट जो इंडेक्स है वो हमने जीरो दी है, ठीक है। नेक्स्ट जो इंडेक्स है वो किसकी होगी आपकी, लेस देन की होगी। क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखिए सी कोड ऑफ वन, ये किसका कोड होगा आपके, लेस देन का होगा, ठीक है। सी कोड ऑफ टू, ये कोड किसका होगा आपके, लेस देन और इक्वल्स टू का होगा, ठीक है। जैसे आपका ये कोड है, कंडीशन कोड वन यानी लेस देन का होता है, टू यानी लेस देन और इक्वल्स टू का होता है, वैसे ही यहाँ पे मैंने सिमिलरली लिया है ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। Condition code of one access किया तो समझने का कि लेस देन एक्सेस हो रहा है, ठीक है। Condition code of two access हुआ तो समझने का लेस देन और इक्वल्स टू एक्सेस हो रहा है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे जीरो का कोई नहीं होता है हमारा कंडीशन कोड, और आपके आर की पोजीशन ऑलवेज कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से होती है। यहाँ पे इस वजह से यहाँ पे सेवन वैल्यूज़ लिए हैं, ठीक है। इस फर्स्ट वैल्यू का कोई भी मीनिंग नहीं है, यहाँ पे वो इनिशलाइज हमें करना पड़ेगा क्योंकि ये हमें अरे हमने यूज़ किया है और इंडेक्स पोजीशन ऑलवेज जीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है। फर्स्ट है हमारा लेस देन का, दूसरा है लेस देन और इक्वल्स टू का, तीसरा है इक्वल्स टू का, चौथा है ग्रेटर देन, नेक्स्ट है ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, और लास्ट का है आपका एनी का, ठीक है। समझ में आ रहा है यहाँ पे सेवन क्यों लिया है, ओके। नेक्स्ट देखिए रजिस्टर, चार रजिस्टर है आपके, आपको पता है A register, B register, C register और डी रजिस्टर, ठीक है। वैल्यू इनिशियलाइज की है फोर को, ठीक है। Similarly again register of one अगर एक्सेस किया तो ए रजिस्टर का होगा, रजिस्टर ऑफ टू एक्सेस किया तो बी रजिस्टर का होगा, थ्री सी का होगा और फोर डी का होगा, ठीक है। नेक्स्ट ली है हमने पीसी, पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे पीसी की वैल्यू हमने हंड्रेड ली है, ठीक है। यहाँ पे अगर हमने इनिशियलाइज भी नहीं की तो भी चलेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने हंड्रेड क्यों ली है, क्योंकि आपका प्रोग्राम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, हंड्रेड मेमोरी लोकेशन से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे मैंने वैल्यू भी क्या ली है, हंड्रेड ली है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कैरेक्टर यस लिया है एक वेरिएबल, आगे हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है हमारा लोकेशन काउंटर, लोकेशन काउंटर हमने इनिशियलाइज किया है जीरो, ठीक है। हम आगे देखेंगे क्यों यूज़ किया है। नेक्स्ट लिया है हमने एड्रेस, ठीक है। एड्रेस वेरिएबल में हम ये एड्रेस स्टोर करेंगे hundred, one hundred one, one hundred two. Next देखिए लॉन्ग इंटीजर लिया है कंटेंट, कंटेंट में हम क्या स्टोर करेंगे, हमारा एड्रेस के बाद जो कंटेंट आएगा ये content zero nine zero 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 seven, ठीक है, zero nine eight zero nine zero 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 eight, ये कंटेंट हम क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, ठीक है। इस वजह से कंटेंट वेरिएबल लिया है और मेमोरी ऑफ वन थाउजेंड लिया है, ठीक है। मेमोरी आपको पता है ट्रिपल जीरो से लेकर ट्रिपल नाइन तक आपकी वन थाउजेंड बाइट्स की मेमोरी होती है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे वन थाउजेंड बाइट्स के लिए मेमोरी ली है हमने वन थाउजेंड, ठीक है। इंटीजर देखिए एन और आई लिया है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए आपका एग्जीक्यूशन, आपका प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन ऑलवेज कहाँ से स्टार्ट होता है, मेन फंक्शन से। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे हमने एक लेबल लिया है जेड, जेड करके हमने क्या दिया है, कोलन दिया है। लेबल कैसे ऐसे डिक्लेयर किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन फंक्शन कॉल किया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्रिंट ऑप्शन फंक्शन यहाँ पे कॉल किया है, जिसकी डेफिनेशन हमने कहाँ लिखी है, नीचे लिखी है, ठीक है, इस लूप के बाहर। यहाँ पे देखिए integer print option, integer print option में क्या है, लोड, प्रिंट, रन और एग्जिट। ये हमने प्रिंट एफ में क्या किया है, स्लैश एन से क्या किया है, प्रिंट किया है। मतलब प्रिंट ऑप्शन ये फंक्शन क्या करेगा आपका, लोड से लेके एग्जिट तक ये चार वैल्यू क्या करेगा, ये चार लाइन आपके क्या करेगा, प्रिंट करेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखिए प्रिंट ऑप्शन कॉल करने के बाद नेक्स्ट क्या किया है, चूज द नंबर, क्योंकि हमें इन चारों ऑप्शन में से हमें चूज करना है, ठीक है। हमने फर्स्ट लोड करनी हो गया हमें फाइल, इस वजह से हमने क्या दिया है यहाँ पे वन दिया है, ठीक है। हमारी फाइल हमने लोड करने के लिए वन ऑप्शन सेलेक्ट किया। यहाँ पे देखिए अब एन की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे वन होगी, क्योंकि हमने परसेंट डी से हमने क्या लिया था, एन वैल्यू में हमने क्या किए हैं, हमने जो भी चॉइस ली है वो कहाँ पे स्टोर की है हमने, एन में, ठीक है। और वही एन हम किसे पास कर रहे हैं, हमारे switch case को। मतलब अगर हमने यहाँ पे वन ऑप्शन प्रिंट किया, वन ऑप्शन क्या किया हमने चूज़ किया, तो यहाँ पे केस वन में जाएगा। अगर हमने चूज़ नंबर टू किया तो केस टू में जाएगा, थ्री किया तो थ्री में जाएगा, ठीक है। सिंपल लूप है, समझ में आ गया होगा। यहाँ पे देखिए हमने फर्स्ट ऑप्शन क्या लिया है हमारा, वन लिया है। वन लेने के बाद किस केस में जाएगा आपका, केस वन में जाएगा, जिसमें कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, लोड। अगर टू लिया होता तो कौन सा होता, प्रिंट होता, और थ्री लिया होता तो रन होता, ठीक है। डायरेक्टली हम फंक्शन क्या कर रहे हैं यहाँ पे, कॉल कर रहे हैं, और उनकी डेफिनेशन मैंने क्या लिखी है, नीचे लिखी है, ठीक है। वन बाय वन हम फंक्शन देखेंगे। फर्स्ट देखिए लोड, लोड का फंक्शन क्या है, ठीक है। हमारी एन की वैल्यू है वन, वन करने के बाद केस वन में आएगा और लोड फंक्शन कॉल होगा। कॉल होने के बाद यहाँ पे देखिए इंट लोड, इंट लोड ये फंक्शन में आएगा, और उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने file pointer star F P लिखा है, ठीक है। फाइल पॉइंटर आपको पता है हमने क्यों यूज़ किया है, क्योंकि हमें फाइल पे ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं, और ये फंक्शन आपके स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फंक्शन में ऐड होता है, आप डायरेक्टली यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने पॉइंटर वेरिएबल क्रिएट किया है यहाँ पे फाइल का स्टार एफ पी, ठीक है, जिससे हम क्या करेंगे, फाइल की वैल्यू क्या करेंगे, एक्सेस करेंगे, ठीक है। फाइल ओपन करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, और उसकी वैल्यू क्या करेंगे हम वन बाय वन ये प्रोग्राम क्या करेंगे, रीड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कैसे रीड करेंगे। यहाँ पे कैरेक्टर एफ नेम नाम का एक वेरिएबल लिया है, जो अरे वेरिएबल लिया है, ठीक है। अरे कैरेक्टर वेरिएबल लिया है हमने, जिसकी वैल्यू क्या दी है हमने, थर्टी दी है, ठीक है। मतलब आप थर्टी वर्ड्स तक आप क्या कर सकते हैं, फाइल का नाम बड़ा दे सकते हैं, ठीक है। एफ नेम यानी आपका जो भी फाइल आपने जो भी नाम दिए देंगे हम, यहाँ पे देखिए चूज़ द number ये पूछेगा, उस चूज़ द number में हमने वन एंट्री डाल दी, उसके बाद वो उसने क्या किया, लोड फंक्शन कॉल किया। लोड फंक्शन में आने के बाद यहाँ पे देखिए स्टार फाइल पॉइंटर हुआ इनिशियलाइज, उसके बाद एफ नेम भी कैरेक्टर से इनिशियलाइज हो गया, लोकेशन काउंटर की वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो को सेट हो गई। उसके बाद देखिए फाइल का नेम क्या कर रहा है, एंटर करने के लिए पूछ रहा है। यहाँ पे हमने नेम क्या दिया फाइल को, ऐड टू, ठीक है, ऐड टू नाम का आपकी फाइल है, ठीक है। यहाँ पे आपकी सेव है, सेम लोकेशन पे सेव है, सेम फोल्डर पे सेव है, वो हमने क्या दी यहाँ पे उसे पास कर दी। नेक्स्ट देखिए अब यहाँ पे देखिए स्कैन एफ से क्या होगा, परसेंट एस से फाइल नेम इस वेरिएबल में, इस कैरेक्टर वेरिएबल में जो भी आपने वैल्यू एंटर की होगी, मतलब जो भी आपने नेम दिया होगा ऐड टू, वो किसमें आ गया आपके एफ नेम में आ गया। नेक्स्ट देखिए आने के बाद एफ पी यानी file pointer is equals to F open और इन ब्रैकेट में क्या लिखा है, file name comma double quotation में क्या लिखा है, रीड लिखा है, ठीक है। आर यानी क्या होता है, रीड होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं दे देता हूँ आपको समझने के लिए, आर फॉर क्या होता है, रीड होता है। आप आपने अगर डब्ल्यू किया तो क्या हो गया, आपकी फाइल राइट मोड में ओपन होगी, ठीक है। आपकी जो भी फाइल आपने एंटर की है उसका नाम क्या है, ऐड टू है, जो हमने एफ नेम ने कॉपी कर लिया और वही नेम हम किसे पास कर रहे हैं, आपके फाइल पॉइंटर को एफ ओपन इस फंक्शन को पास कर रहे हैं। एफ ओपन यानी फाइल ओपन फंक्शन को पास कर रहे हैं, जिसका पहला एट्रीब्यूट क्या है आपका फाइल नेम और दूसरा क्या है उसका ऑपरेशन। यहाँ पे देखिए फाइल नेम क्या है ऐड टू और ऑपरेशन क्या है रीड। अगर ये फंक्शन सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया तभी क्या आएगी, तभी ये क्या होगा, तो आपके file pointer is equals to null, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। अगर ये पूरा फंक्शन सक्सेसफुली एग्जीक्यूट नहीं हुआ, कब नहीं होगा, अगर हमने ऐड थ्री दे दिया जो फाइल हमारी प्रेजेंट ही नहीं है तो ये फंक्शन सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा नहीं, मतलब फाइल पॉइंटर में क्या वैल्यू होगी, फिर नल वैल्यू होगी। मतलब यहाँ पे क्या प्रिंट करेंगे हम, अनेबल टू ओपन, क्योंकि अगर प्रेजेंट ही नहीं है फाइल तो ओपन होगी क्या रीड मोड में, ऑब्वियसली नहीं होगी, ठीक है। और रिटर्न जीरो यानी आपके डायरेक्टली क्या हो जाएगा, यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अब हमने एंटर किया है ऐड टू, जो फाइल हमारी ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो फाइल क्या हो गया, ऑब्वियसली हमारी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगी, ठीक है। तो कौन सी कंडीशन में जाएगा, यहाँ पे देखिए एल्स कंडीशन में जाएगा। एल्स कंडीशन में जाने के बाद यहाँ पे देखिए हमने कुछ ऑपरेशन परफॉर्म किया है, ठीक है। और लास्ट में हमने क्या किया है, प्रिंट किया है फाइल लोडेड सक्सेसफुली, ठीक है। ऑपरेशन क्या परफॉर्म किया है, यहाँ पे देखिए वाइल कंडीशन ली है एल्स में, उसमें क्या लिया है, not file end of file, ठीक है। एफ इसका फंक्शन का नाम क्या है, फाइल एंड ऑफ फाइल, ठीक है। फाइल ऑपरेशन कर रहे हैं और अगर फाइल सक्सेसफुली ओपन होने के बाद अगर वो एंड ऑफ फाइल नहीं है, मतलब फाइल में कुछ डेटा है वो एम्प्टी नहीं है, जो आपकी फाइल पॉइंटर में आपने जो पास किया है उसकी वैल्यू एम्प्टी नहीं है, मतलब आपके फाइल में कोई वैल्यू है, तो क्या होगा, एफ स्कैन से क्या होगा, वो फाइल क्या होगी, रीड की जाएगी। सिंपल स्कैन एफ फंक्शन से हम क्या करते हैं, सिंपली हम अपने कीबोर्ड से इनपुट लेते हैं, लेकिन एफ स्कैन एफ फंक्शन से हम क्या लेंगे, फाइल से इनपुट क्या करेंगे, स्कैन करेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है। उसमें क्या पास किया है यहाँ पे देखिए, फर्स्ट वैल्यू पास की है आपकी फाइल पॉइंटर, जिसमें क्या है आपका फाइल का एट्रीब्यूट है, मतलब आपने जो फाइल दी है ऐड टू, उसका रेफरेंस यानी उसका क्या है यहाँ पे रेफरेंस है। और यहाँ पे देखिए percent D and percent L D, ये दो क्या लिए हैं हमने यहाँ पे वैल्यू ली है, ठीक है। यहाँ पे परसेंट डी में क्या होगा रिप्लेस, यहाँ पे देखिए पर एम परसेंट एड्रेस से रिप्लेस होगा। परसेंट डी किस लिए लेते हैं हम, इंटीजर वैल्यू के लिए, और परसेंट एल डी किस लिए लेते हैं, हमारे लॉन्ग इंटीजर वैल्यू के लिए, ठीक है। परसेंट एम परसेंट एड्रेस किससे रिप्लेस होगा आपके परसेंट डी से, और एम परसेंट कंटेंट किससे रिप्लेस होगा आपके एम परसेंट एल डी से, यानी लॉन्ग इंटीजर से, ठीक है। एड्रेस आप देख सकते हैं स्टार्टिंग के प्रोग्राम में एड्रेस हमने कैसे डिफाइन किया था इंटीजर से, और कंटेंट किससे डिफाइन किया था लॉन्ग इंटीजर से, ठीक है। अब यहाँ पे ये दो वैल्यू हमने क्यों लिए हैं, ठीक है, ये दो वेरिएबल हमने क्यों लिए हैं। यहाँ पे देखिए फाइल ओपन होने के बाद फाइल का फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है हंड्रेड, उसके बाद क्या है स्पेस, और उसके बाद क्या है ये कंटिन्यूअस स्टेटमेंट है, मतलब हंड्रेड उसके बाद स्पेस है और उसके बाद क्या है zero nine zero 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 seven, ये दूसरा स्टेटमेंट है। मतलब आपका हंड्रेड हंड्रेड ये स्टेटमेंट किस में जाएगा, आपके एड्रेस में जाएगा, और आपका जो दूसरा स्टेटमेंट है, दूसरा जो आपका कैरेक्टर है या दूसरा जो स्टेटमेंट है वो किस में जाएगा, आपके लाइन के यहाँ पे कंटेंट में जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट लाइन का फर्स्ट स्टेटमेंट किस में जाएगा, आपके एड्रेस में जाएगा, और सेकंड स्टेटमेंट किस में जाएगा, आपके कंटेंट में जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, यानी एड्रेस में क्या जाएगा आपका हंड्रेड और कंटेंट में क्या जाएगा आपका zero nine zero nine zero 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 seven, ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखिए if address is equals to equals to minus one, अब ये क्यों लिया है, यहाँ पे देखिए माइनस वन से हम क्या कर रहे हैं, स्टार्टिंग का एड्रेस क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू है माइनस वन और सेकंड वैल्यू है हंड्रेड, मतलब आपके एड्रेस में वैल्यू जाएगी माइनस वन और यहाँ पे हंड्रेड वैल्यू किस में जाएगी, आपकी कंटेंट में वैल्यू जाएगी, ठीक है। कब जाएगी, जब ये इंस्ट्रक्शन स्कैन होगा और उसमें क्या होगा आपका हंड्रेड क्या होगा, कंटेंट में होगा, ठीक है। तो वो कंटेंट हम किस में कॉपी कर रहे हैं, आपके पीसी में कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। या हम आगे देखेंगे उसमें आपको बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल हमारी स्टार्टिंग की वैल्यू माइनस वन है क्या, नहीं है, इस वजह से हमारे एड्रेस की वैल्यू क्या है यहाँ पे हंड्रेड है और कंटेंट की वैल्यू क्या है zero nine zero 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 seven. तो यहाँ पे देखिए एल्स कंडीशन में जाएगा क्योंकि एड्रेस आपका माइनस वन है क्या, नहीं है। एल्स में आने के बाद देखिए एल सी की जीरो को सेट है क्या, ये चेक करेगा। यहाँ पे देखिए हमने एल सी स्टार्टिंग में ही इनिशियलाइज कर दिया है जीरो को, ऑब्वियसली क्या है जीरो है, इस वजह से हमने क्या किया है, प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू किसको सेट की है, एड्रेस को। प्रोग्राम काउंटर मतलब क्या है आपका, यहाँ पे देखिए हंड्रेड वैल्यू हमने किसको सेट की है, हमारी स्टार्टिंग की वैल्यू हमने पीसी को सेट की है, पीसी यानी हमारा प्रोग्राम काउंटर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए L C is equals to क्या लिखा है, एड्रेस। एड्रेस की वैल्यू अब हमने किसे सेट की है, एल सी को सेट की है, ठीक है। ये क्यों यूज़ किया है हम आगे देखेंगे, प्रिंट के लिए हमें यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए memory of address is equals to content. अब यहाँ पे देखिए कंटेंट की वैल्यू कहाँ मूव कर रहे हैं हम, मेमोरी ऑफ एड्रेस, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेमोरी ऑफ एड्रेस, अब एड्रेस की वैल्यू क्या है हमारी हंड्रेड, तो memory of hundred is equals to क्या होगा, कंटेंट होगा, ठीक है। मतलब मेमोरी ऑफ हंड्रेड इस लोकेशन को यहाँ पे देखिए मेमोरी ऑफ क्या होगा हंड्रेड, इस मेमोरी लोकेशन को क्या होगा, आपकी कौन सी वैल्यू सेव होगी, zero nine zero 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 seven. ये वैल्यू क्या हो गई आपकी मेमोरी ऑफ हंड्रेड इस लोकेशन को क्या हो गई, सेव हो गई, ठीक है। समझ में आ रहा है। यहाँ पे देखिए मेमोरी हमने डिफाइन की थी वन थाउजेंड बाइट की, ठीक है। तो हम इसमें वन थाउजेंड बाइट तक कोई भी एड्रेस दे सकते हैं। फर्स्ट एड्रेस है हमारा वन हंड्रेड, वन हंड्रेड एड्रेस को हमने क्या सेट कर दिया, हमारे जो भी कंटेंट की वैल्यू है वो यहाँ पे इस मेमोरी लोकेशन को सेव कर दी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है आपका, एल्स लूप क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा, उसके बाद एल सी प्लस प्लस हो जाएगा, ठीक है। एल सी की वैल्यू ज़ीरो थी, ज़ीरो के बाद एल सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे देखिए एल सी की वैल्यू ज़ीरो के बाद यहाँ पे हमने एड्रेस की वैल्यू दी थी, मतलब हंड्रेड दी थी, हंड्रेड के बाद नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी आपकी वन हंड्रेड एंड वन, ठीक है। यहाँ पे देखिए लोकेशन काउंटर की फर्स्ट वैल्यू हंड्रेड थी, हंड्रेड के बाद वो क्या हो गई वन हंड्रेड एंड वन, ठीक है। फिर से देखिए one hundred one, one hundred one में कौन सी इंस्ट्रक्शन है आप, zero nine zero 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 eight, ठीक है। One hundred one zero nine zero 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 eight, ये पूरी इंस्ट्रक्शन क्या है, सेकंड नंबर की लाइन पे है, ठीक है। फाइल का एंड हुआ है क्या, नहीं, ठीक है। नेक्स्ट लाइन को क्या हुआ है, ये सेकंड इंस्ट्रक्शन आई है, जो अब किस में कॉपी होगी, फिर से एड्रेस में और कंटेंट में कॉपी होगी, ठीक है। समझ में आ रहा है, क्योंकि ये एंड ऑफ फाइल है क्या, नहीं, क्योंकि आपकी फाइल का एंड कब आएगा, एट नंबर के लाइन के बाद ही फाइल का क्या होगा, एंड होगा, ठीक है। सेकंड लाइन को है हम इस वक्त, यहाँ पे देखिए माइनस वन है क्या एड्रेस आपका, नहीं, क्योंकि एड्रेस में आप कौन सी वैल्यू है आपकी वन हंड्रेड एंड वन है, जिसमें क्या इंस्ट्रक्शन है, जिसके कंटेंट क्या है zero nine zero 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 eight, ठीक है। यहाँ पे देखिए एड्रेस माइनस वन नहीं है, एल्स में आएगा। एल्स में आने के बाद देखिए location counter is equals to zero है क्या, नहीं है, क्योंकि लोकेशन काउंटर की वैल्यू ज़ीरो से क्या हो गई है, वन हो गई है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एल सी क्या हो गया है आपका, वन हो गया है। नेक्स्ट देखिए वन होने के वजह से यहाँ पे ये एग्जीक्यूट होगा क्या, ये कंडीशन नहीं, डायरेक्टली कौन सी होगी यहाँ पे, ये नेक्स्ट कंडीशन एग्जीक्यूट होगी। L C is equals to क्या होगा आपका, एड्रेस होगा। एड्रेस की वैल्यू क्या है अब आपकी वन ज़ीरो वन है, वन ज़ीरो वन किस में कॉपी होगा आपके एल सी में। नेक्स्ट देखिए memory of one zero one is equals to content, यहाँ पे देखिए क्या होगा, मेमोरी ऑफ यानी क्या होगा, मेमोरी ऑफ one zero one is equals to content. Content क्या है आपका? Zero nine zero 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 eight, ठीक है, समझ में आ रहा है। मेमोरी ऑफ हंड्रेड में क्या हो गया आपका, फर्स्ट वैल्यू आ गई, और मेमोरी ऑफ one hundred and one में क्या आ गई आपकी, सेकंड वैल्यू आ गई, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, फिर से हमने क्या कर दी, लोकेशन काउंटर की वैल्यू क्या कर दी, इंक्रीमेंट कर दी, ठीक है। वाइल लूप के बाहर आया है क्या? नहीं, क्योंकि वाइल लूप आपका कहाँ क्लोज हुआ है, यहाँ पे देखिए एंड ऑफ क्या है ये, वाइल है, ठीक है। वाइल का एंड कहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए लोकेशन काउंटर की वैल्यू फिर से वन की क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, ठीक है। ये वैल्यू आपको काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली वो इंक्रीमेंट होती जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट टाइम क्या होगा, आपकी थर्ड इंस्ट्रक्शन क्या होगी, रीड होगी। थर्ड इंस्ट्रक्शन क्या है आपकी, one zero two zero four one zero zero seven. ये इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, मूव टू रजिस्टर करेगा। आपकी ज़ीरो ज़ीरो सेवन की वैल्यू कहाँ पे कॉपी करेगा, आपके ए रजिस्टर में, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए यहाँ पे मैंने सेकंड फाइल क्रिएट की है, ठीक है, लेकिन इनपुट देने के लिए हम यही फाइल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सेकंड में क्या होगा, A register is equals to क्या हो जाएगी आपकी फाइव वैल्यू क्या हो जाएगी, ए रजिस्टर में कॉपी हो जाएगी, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो सेवन मेमोरी लोकेशन को हमने वैल्यू ली थी सपोज फाइव और एट को ली थी सिक्स, ठीक है। आप प्रोग्राम समझ लीजिए, मैं एक्सप्लेन बाद में करता हूँ आपको एक्चुअल एग्जीक्यूशन कैसे हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हम फिलहाल क्या कर रहे हैं, सिर्फ मेमोरी कंटेंट क्या कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे करके क्या होगा, यहाँ पे देखिए ऐसा करके क्या होगा, यहाँ पे देखिए मेमोरी ऑफ टू को क्या हो जाएगा, मेमोरी ऑफ वन ज़ीरो टू का क्या हो जाएगा आपका ये इंस्ट्रक्शन, मतलब हर एक इंस्ट्रक्शन क्या हो जाएगा, एक एक मेमोरी लोकेशन को क्या हो जाएगा, नेक्स्ट नेक्स्ट मेमोरी लोकेशन को क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा, ठीक है। मतलब 101 इस मेमोरी लोकेशन को, मेमोरी ऑफ 101 को ये इंस्ट्रक्शन सेव हो जाएगी, मतलब ये कंटेंट सेव हो जाएगा, 102 को ये, ठीक है, समझ में आ रहा है। ऐसा करके सभी कंटेंट क्या हो जाएगा आपके, सेव हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, और फाइल लोडेड सक्सेसफुली, ये मैसेज क्या हो जाएगा आपका, प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि इस फाइल आपने क्या कर दी है, सक्सेसफुली लोड कर दी है। और मेमोरी ऑफ एड्रेस इस वैल्यू में, मतलब हर एक एड्रेस में 101 में, 100 में, 101 में, 102 में, यहाँ पे जितने भी हमने एड्रेस यूज़ किए हैं यहाँ पे, उन सभी एड्रेस के लिए मेमोरी ऑफ उस एरे के लिए जो भी कंटेंट है वो सभी क्या हो गए हैं, ये कंटेंट सभी इस एड्रेस में क्या हो गए हैं, कॉपी हो गए हैं, अरे के एड्रेस में क्या हो गए हैं, कॉपी हो गए हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। हमने पूरी फाइल क्या कर दी है, सक्सेसफुली लोड कर दी है। और फाइल कब एंड होगी, जब आपका लास्ट का फंक्शन आएगा माइनस वन वन हंड्रेड। अब यहाँ पे देखिए माइनस वन आने के बाद एड्रेस क्या होगा आपका, माइनस वन होगा, क्योंकि फर्स्ट वैल्यू क्या है आपकी माइनस वन और सेकंड वैल्यू क्या है हंड्रेड। हंड्रेड वैल्यू किस में जाएगी आपकी, कंटेंट में जाएगी। यहाँ पे देखिए माइनस वन है आपका एड्रेस, इस वजह से कंटेंट की वैल्यू किस में कॉपी कर रहे हैं हम, पीसी में कॉपी कर रहे हैं। पीसी यानी क्या है आपका, प्रोग्राम काउंटर है। अब यहाँ पे देखिए आपके प्रोग्राम काउंटर की लास्ट वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे वन ज़ीरो सिक्स होगी।
ठीक है, ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होने के बाद उसके बाद कोई होगी क्या? नहीं। ठीक है, फिर से हमें प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू क्या करनी पड़ेगी? स्टार्टिंग को इनिशियलाइज करनी पड़ेगी। क्यों करनी पड़ती है ये इनिशियलाइज? क्योंकि हमें प्रिंट फंक्शन एक क्या करना होता है, यहाँ पे एग्जीक्यूट करना पड़ता है। ठीक है, 106 से हम डायरेक्टली 100 तक कहाँ से आ सकते हैं? ऑब्वियसली यहाँ पे मैंने एक फंक्शन दिया है minus one one hundred one hundred मतलब आपका क्या है, स्टार्टिंग लोकेशन एड्रेस। ठीक है, हम डायरेक्टली क्या करेंगे, यहाँ पे हमने कॉपी कर दिया कंटेंट की वैल्यू पीसी में, यानी 100 का पे कॉपी हो गया आपके पीसी में कॉपी हो गया। ठीक है, फर्स्ट फंक्शन हमारा सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, सेकंड हमारा फंक्शन है प्रिंट। हमने लोड करने के बाद सेकंड नंबर क्या चूज़ किया हमने, प्रिंट का। प्रिंट में क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए, अब हमें स्टार्टिंग लोकेशन से एंडिंग लोकेशन तक सभी हमें क्या करना है, हमारा प्रोग्राम, मतलब ये फाइल ही हमें क्या करनी है, सिंपली प्रिंट करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए प्रिंट फंक्शन क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पे देखिए फिर से हम लूप में आ जाएंगे। लूप में आने के बाद फिर से वो चॉइस पूछ रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है आपका मेन फंक्शन में क्या लिखा है हमने, यहाँ पे देखिए इस लूप के बाहर आने के बाद फिर से हमने क्या किया है, गो टू जेड किया है। ठीक है, मतलब फिर से किस पे जाएगा वो, मेन फंक्शन में आने के बाद डायरेक्टली जेड पे जाएगा। कब तक ये होता रहेगा, मतलब ये लूप आपका ऐसे ही क्या होता रहेगा, यहाँ पे घूमता रहेगा। ठीक है, आप यहाँ पे वाइल वन ये कंडीशन भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पर आप सिंपली वाइल कंडीशन भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, वाइल वन यानी ये लूप क्या होता है आपका कंटिन्यूसली एग्जीक्यूट होता ही रहता है। यहाँ पे आप करली ब्रैकेट ब्रैकेट ओपन करके यहाँ पर आप उसका वाइल का क्लोज कर सकते हैं मेन के पहले। ठीक है, ओके, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्या करेंगे हम, सेकंड कंडीशन क्या करेंगे हम, प्रिंट करेंगे। सेकंड कंडीशन क्या है हमारी, प्रिंट। प्रिंट क्या हो रहा है हमारा, सिंपली प्रोग्राम प्रिंट हो रहा है। ठीक है, हमने वो सेव कर लिया, हमने लोड कर लिया, कहाँ पे लोड कर लिया, memory of 100, memory of 101, 102, इसमें हमने लोड कर लिया। अब हमें क्या करना है, प्रिंट करना है। प्रिंट के लिए कौन सा फंक्शन हमने यूज़ किया है, सेपरेट प्रिंट फंक्शन। ठीक है, प्रिंट फंक्शन कॉल किया है यहाँ पे। प्रिंट फंक्शन में जाते हैं, यहाँ पे देखिए 117 को क्या है, इंट प्रिंट। यहाँ पे क्या प्रिंट किया है, यहाँ पे देखिए फॉर लूप से हमने क्या किए हैं, कंटेंट, ये सभी कंटेंट हमने क्या किए हैं, फॉर लूप से प्रिंट किए हैं। इंटीजर आई, आई किसे इनिशियलाइज किया है यहाँ पे, फिर पीसी को। पीसी यानी क्या है आपका स्टार्टिंग लोकेशन, क्योंकि यहाँ पे देखिए माइनस वन आने के बाद आपने कंटेंट किस में कॉपी किए थे, पीसी में कॉपी किए थे, मतलब कंटेंट क्या थे हंड्रेड, हंड्रेड किस में कॉपी किया था, पीसी में। पीसी यानी क्या है आपकी स्टार्टिंग की वैल्यू होती है, कंटेंट क्या है आपके हंड्रेड, हंड्रेड मतलब आपका स्टार्टिंग वैल्यू जो हमने किस में कॉपी कर दी, पीसी में, मतलब आई किसे इनिशियलाइज होगा यहाँ पे हंड्रेड को। नेक्स्ट देखिए I is less than L C. अब यहाँ पे देखिए जितने भी बार हमने एग्जीक्यूट किया था ये इंस्ट्रक्शन, हमने एल सी क्या किया था, इंक्रीमेंट किया था। ठीक है, इस वजह से वन टू थ्री ये क्या होता है, ऑटोमेटिकली क्या होता है यहाँ पे इंक्रीमेंट होता है। कब तक इंक्रीमेंट होता है, जब तक आपके लाइन है। ठीक है, उस लाइन के हिसाब से वो क्या होता है यहाँ पे इंक्रीमेंट होता ही रहता है। ठीक है, इस वजह से जितने नंबर ऑफ लाइन होंगे वहाँ तक आपका एल सी क्या हो गया होगा यहाँ पे इंक्रीमेंट हो गया होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है।
तो हमने यहाँ पे कंडीशन क्या दी है, I is less than L C, यानी आपका आई किसे इनिशियलाइज किया है हंड्रेड, और हंड्रेड इज़ लेस देन क्या दिया है हमने एल सी, ठीक है। एल सी यानी क्या दिया है, यहाँ पे देखिए हंड्रेड या एड्रेस की वैल्यू हमने किसमें कॉपी की थी, एल सी में कॉपी की थी। मतलब एल सी में क्या होगा, फर्स्ट वैल्यू क्या होगी यहाँ पे हंड्रेड होगी, दूसरी वैल्यू क्या होगी आपकी वन हंड्रेड एंड वन होगी, तीसरी वैल्यू क्या होगी आपकी वन हंड्रेड एंड टू होगी, ठीक है। मैं वन टू थ्री बोल रहा हूँ, मतलब आपके एड्रेस है यहाँ पे, ठीक है। वन हंड्रेड फोर होगी, उसके बाद वन हंड्रेड एंड फोर होगी, उसके बाद one hundred five, one hundred six, ठीक है। कब तक होंगे, जब तक आपके इंस्ट्रक्शन यहाँ पे एग्जीक्यूट हो रहे हैं तब तक एल सी की वैल्यू क्या होती है, इंक्रीमेंट होती रहेगी, ठीक है। और लास्ट का जो भी इंस्ट्रक्शन होगा आपका, ठीक है, जो भी वैल्यू होगी वो किस में कॉपी होगी आपकी, एल सी में ऑलरेडी होगी, क्योंकि ये इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है। ये आपको पता है पोस्ट इंक्रीमेंट है, ठीक है, ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट होता है। यहाँ पे देखिए फिर हमारा कंडीशन क्या होगी, हमारी लास्ट वैल्यू जो भी इंक्रीमेंट हुई होगी तो वो क्या होगी आपकी एल सी की वैल्यू होगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैंने दे दिया, क्या दे दिया, hundred is less than one hundred and eight, ये कंडीशन होगी तो ठीक है। यहाँ पे देखिए और आई प्लस प्लस, ठीक है, आई प्लस प्लस कब होगा, जब ये प्रिंट होगा। यहाँ पे क्या प्रिंट कर रहे हैं हम, परसेंट डी और परसेंट एल डी से, ठीक है। स्लैश एन किस लिए यूज़ किया है, नेक्स्ट लाइन के लिए, और स्लैश टी किस लिए यूज़ किया है हमने, टैब देने के लिए, ठीक है। दोनों लाइन में क्या देने के लिए, बड़ा स्पेस देने के लिए स्लैश टी दिया है। नेक्स्ट देखिए परसेंट एल डी लिखा है, परसेंट एल डी क्यों लिखा है, लॉन्ग इंटीजर है, ठीक है। मेमोरी की वैल्यू आपकी कौन सी है, लॉन्ग इंटीजर की है, और आई की वैल्यू कौन सी है आपकी, इंटीजर की है, ठीक है। आई वैल्यू आपने किसे इनिशियलाइज की है, पीसी को, इस वजह से आई में वैल्यू आएगी फर्स्ट आपकी हंड्रेड और दूसरी वैल्यू आएगी आपकी मेमोरी ऑफ हंड्रेड। आपको पता है आप लोड करने के बाद मेमोरी ऑफ हंड्रेड में कौन सी फंक्शन था आपका, ये कंटेंट था। मेमोरी ऑफ हंड्रेड में क्या था आपके, first instruction. Memory of one hundred one में क्या थी आपकी, सेकंड इंस्ट्रक्शन, वन हंड्रेड टू में थर्ड, वन हंड्रेड थ्री में थर्ड इंस्ट्रक्शन, ठीक है। ऐसा करके आपके वन टू थ्री फोर जितने भी मेमोरी होंगे उसके एड्रेस से क्या हो गया आपके मेमोरी ऑफ, उस मेमोरी से क्या होंगे वो कंटेंट हमने क्या किए थे, कॉपी किए थे, वही हमने सिंपली क्या कर दिए यहाँ पे प्रिंट कर दिए, ठीक है। समझ में आ रहा है। फर्स्ट वैल्यू हो गया आई की हंड्रेड, इसलिए मेमोरी ऑफ हंड्रेड यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, मतलब आपकी फर्स्ट लाइन क्या हो गई यहाँ पे हंड्रेड स्लैश टी दे के आपके कंटेंट भी क्या हो गए यहाँ पे प्रिंट हो गए। नेक्स्ट आपका फॉर लूप में क्या हो गई, आई प्लस प्लस होगी, मतलब आई की वैल्यू वन हंड्रेड से क्या होगी यहाँ पे वन हंड्रेड वन होगी, ठीक है। समझ में आ रहा है। वन हंड्रेड वन फिर से लेस देन वन हंड्रेड एट, ये कंडीशन आपकी चेक होगी। नेक्स्ट क्या होगा आपकी वन हंड्रेड वन, इस मेमोरी को, इस मेमोरी ऑफ वन हंड्रेड वन को क्या स्टोर है आपका zero nine zero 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 eight, ठीक है। वही क्या होगा सिंपली प्रिंट होगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इस प्रिंट फंक्शन से आप क्या करेंगे, वन ज़ीरो ज़ीरो से लेके जितने भी आपके इंस्ट्रक्शन है वो सभी क्या करेंगे, हम फाइल में जितने भी थे उतने हमने क्या कर दी सिंपली प्रिंट कर दिए। मतलब सिंपली हमने फाइल क्या कर दी, लोड की थी फाइल हमने, वही हमने क्या कर दी यहाँ पे प्रिंट कर दी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड फंक्शन।
यहाँ पे देखिए फिर से हम केस के बाहर आ जाएंगे switch case के। फिर से यहाँ पे क्या होगा, गो टू जेड होगा। जेड होने के बाद फिर से हम यहाँ पे आएंगे और फिर से यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, फिर से आपका ये ऑप्शन क्या होंगे, यहाँ पे प्रिंट होंगे। अब यहाँ पे हम थर्ड ऑप्शन चूज करेंगे जो क्या है, रन करने का। रन करने का ऑप्शन यहाँ पे देखिए केस किस में आएगा, फिर यहाँ पे एन की वैल्यू क्या होगी, थ्री होगी, क्योंकि थ्री किस लिए है आपका ऑप्शन थर्ड रन के लिए। यहाँ पे देखिए रन नाम का एक क्या लिया है मैंने, फंक्शन लिया है, जिसकी डेफिनेशन क्या है नीचे दी है, ठीक है। और उसके बाद ब्रेक दिया है। ब्रेक आपको पता है फंक्शन खत्म होने के बाद हम केस एंड करने के लिए क्या देते हैं, ब्रेक देते हैं। ब्रेक देने के बाद switch case के क्या होता है, बाहर आ जाता है, ठीक है। थर्ड केस देखिए रन दिया है। अब इस रन फंक्शन में क्या दिया है, यहाँ पे देखिए रन फंक्शन कॉल होने के बाद कौन सी उसके डेफिनेशन में आएगा। यहाँ पे देखिए रन की डेफिनेशन मैंने लिखी है, ठीक है। रन के डेफिनेशन में देखिए यहाँ पे लिखा है मैंने वाइल वन। वाइल वन देने के बाद यहाँ पे देखिए opcode operation operand one and operand two, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने स्टार्टिंग को इनिशियलाइज किया था operation operand one operand two and opcode, ठीक है। चार वैल्यू हमने दिए थे, ठीक है। ये वैल्यू हमने क्यों दिए है, यहाँ पे देखिए ऑप कोड में क्या वैल्यू ली है हमने, मेमोरी ऑफ पीसी, ठीक है। यहाँ पे देखिए जब हमने ये रन किया, प्रिंट करने के बाद हमारी पीसी की वैल्यू चेंज हुई है क्या, नहीं, क्योंकि हमने पीसी की वैल्यू कहाँ कॉपी की थी, आई में कॉपी की थी। इस वजह से पीसी की ओरिजिनल वैल्यू क्या है, हंड्रेड है, जो चेंज नहीं हो रही है। तो हंड्रेड मेमोरी ऑफ हंड्रेड किस में कॉपी होगा आपके ऑप कोड में, ठीक है। मतलब मेमोरी ऑफ हंड्रेड में क्या है आपकी वैल्यू, यहाँ पे देखिए मेमोरी ऑफ हंड्रेड में आपकी वैल्यू है zero nine zero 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 seven, मतलब फर्स्ट इंस्ट्रक्शन। ये फर्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या है आपकी मेमोरी ऑफ हंड्रेड में है, जो आपको पता है, जो किस में कॉपी हो गई आपकी ऑप कोड इस वेरिएबल में कॉपी हो गई, ठीक है। ये इंटीजर वेरिएबल हमने डिफाइन किया है, ठीक है। आपकी फर्स्ट वैल्यू क्या है आपकी zero nine zero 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 seven. इसे हमें क्या करना पड़ रहा है यहाँ पे, डिवाइड करना पड़ रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें ऑपरेशन कौन सा है आपका, जीरो नाइन ऑपरेशन है, ठीक है। जीरो नाइन मतलब कौन सा ऑपरेशन है, रीड का ऑपरेशन है। उसके बाद ऑपरेंड वन कौन सा है आपका, यहाँ पे देखिए जीरो क्या है आपका, ऑपरेंड वन है। और उसके बाद देखिए आपका ऑपरेंड टू क्या है यहाँ पे, जीरो जीरो सेवन, ये क्या है आपका ऑपरेंड टू है, ठीक है। समझ में आ रहा है यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका कोड क्या है, कंडीशन क्या है आपकी zero nine zero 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 seven, ये कॉपी हो रहा है आपका ऑप कोड में। अब यहाँ पे आपको जीरो नाइन कॉपी करना होगा आपके ऑपरेशन इस वेरिएबल में, क्योंकि आपको ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ठीक है। तो इस वजह से ये हमें सेपरेट करना होगा, जीरो नाइन सेपरेट करना होगा, ऑपरेंड वन सेपरेट करना होगा और ऑपरेंड टू क्या करना होगा, सेपरेट करना होगा। जिसलिए हमने क्या लिया है यहाँ पे तीन फॉर्मूले यूज़ किए हैं, ठीक है। ये फॉर्मूले आप डायरेक्टली कैलकुलेटर पर डायरेक्टली चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं एग्जांपल दे देता हूँ zero nine zero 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 seven, ठीक है। इसको अगर हमने इस ऑप कोड को हमने डिवाइड किया टेन थाउजेंड से, ठीक है, तो क्या होगा, क्या है 9.007, ठीक है। लेकिन हमने वैल्यू कौन सी ली है यहाँ पे, operation op code one and op code two की इंटीजर वैल्यू ली है। इस वजह से हमने पॉइंट के बाद जो भी वैल्यू आएगी इसमें, पॉइंट के बाद जो भी वैल्यू आएगी वो नहीं आएगी, ठीक है, वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगी। और इंटीजर होने की वजह से फ्लोटिंग पॉइंट के बाद की वैल्यू ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाती है और सिंपली क्या हो जाता है, आपका जो इंटीजर वैल्यू है, मतलब स्टार्टिंग की वैल्यू ही, पॉइंट के पहले की वैल्यू ही सिंपली क्या हो जाती है यहाँ पे कॉपी हो जाती है, ठीक है। समझ में आ रहा है, मतलब यहाँ पे क्या कॉपी हो रहा है, सिंपली नाइन कॉपी हो रहा है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे ऑपरेंड वन, ऑपरेंड टू, इसका भी सिमिलरली ऐसा ही आएगा, ठीक है। आपका ऑपरेंड वन का क्या आएगा यहाँ पे जीरो आएगा, ऑपरेंड टू में क्या आएगा आपका जीरो जीरो सेवन आएगा, ठीक है। क्रॉस चेक कर लीजिए, यहाँ पे सेवन आएगा, सेवन मतलब ही क्या होता है आपका जीरो जीरो सेवन, ठीक है। ये जीरो जीरो सेवन हमें टेक्निकली हमें पता है जीरो जीरो सेवन है, लेकिन प्रोग्राम को समझने के लिए प्रोग्राम क्या लिखेगा यहाँ पे सेवन ही लिखेगा, ठीक है। जीरो नाइन का यहाँ पे क्या कंसिडर करेगा, नाइन ही कंसिडर करेगा, ठीक है। आप क्रॉस चेक कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, अगर हमें जीरो नाइन ऑपरेशन करना है, जीरो नाइन मतलब कौन सा ऑपरेशन है आपका, रीड ऑपरेशन है। तो यहाँ पे देखिए switch case को हमने सिंपली क्या दिया है, ऑपरेशन पास किया है। ऑपरेशन अगर जीरो नाइन है तो कौन सी केस में जाएगा, मतलब यहाँ पे नाइन होगा, जीरो नाइन नहीं होगा। इसका आउटपुट क्या आया है हमारा, नाइन पॉइंट आया था, लेकिन पॉइंट के बाद की वैल्यू नहीं लेगा, सिंपली नाइन लेगा। इस वजह से ऑपरेशन में नाइन आएगा। नाइन आने के बाद कौन सी केस में जाएगा, नाइन नंबर के केस में जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा, एंटर नंबर ये पूछेगा। नंबर पूछने के बाद यहाँ पे हमने मेमोरी ऑफ ऑपरेंड टू इस वैल्यू में, ऑपरेंड टू में मतलब किस में, यहाँ पे देखिए ऑपरेंड टू की वैल्यू क्या है सेवन, मतलब मेमोरी ऑफ सेवन में हमने क्या कॉपी कर देंगे, यहाँ पे हमारा फर्स्ट नंबर क्या है फाइव कॉपी कर देंगे। उसके बाद पीसी क्या होगा, प्लस प्लस होगा, मतलब प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू इंक्रीमेंट होगी, क्योंकि प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू क्या है हंड्रेड है। हंड्रेड के बाद हमें नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करना है, कौन सा है वन हंड्रेड वन, उसके लिए हमें प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू यहाँ पे इंक्रीमेंट करनी पड़ेगी। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या है यहाँ पे देखिए फिर से zero nine zero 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 eight, ठीक है। ये एग्जीक्यूट होता ही रहेगा, कब तक होता रहेगा, जब तक एग्जिट नहीं होता, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये switch case मैंने कैसे लिए है, ज़ीरो से लेके वन ज़ीरो तक, जैसे आपके कंडीशन कोड है। यहाँ पे देखिए ज़ीरो से लेके वन ज़ीरो तक, जैसे आपके कंडीशन कोड है, ज़ीरो स्टॉप के लिए one zero, zero one addition, zero two subtraction, वैसे ही केस मैंने सिमिलरली यहाँ पे लिए हैं। यहाँ पे देखिए ज़ीरो स्टॉप करने के लिए रिटर्न ज़ीरो मतलब क्या है, यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा कोड। नेक्स्ट देखिए ज़ीरो वन यानी वन ले गया आपका computer, क्या लेगा, ज़ीरो वन नहीं लेगा, वन लेगा, ठीक है। कन्वर्जन के वक्त यहाँ पे क्या ऑपरेशन परफॉर्म होगा, Addition होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने शॉर्ट में लिखा है, इसका क्या मतलब होगा, register of operand one is equals to क्या होगा यहाँ पे, रजिस्टर ऑफ ऑपरेंड वन प्लस क्या होगा यहाँ पे, मेमोरी ऑफ ऑपरेंड टू, ठीक है, समझ में आ रहा है। ऑपरेंड रजिस्टर में क्या कॉपी होगा आपका, रजिस्टर प्लस मेमोरी के एडिशन, ये किस में होगी आपकी, रजिस्टर में होगी, ठीक है, जो भी ऑपरेंड वन में होगा उसमें होगी, ठीक है। और ये केस कब एग्जीक्यूट होगी आपकी, जब ये स्टेटमेंट आएगा आपका, जीरो वन का स्टेटमेंट आएगा, क्योंकि इसमें जीरो वन इस स्टेटमेंट में, ठीक है, जीरो वन इस स्टेटमेंट में क्या क्या है आपका ऑपरेशन जीरो वन है, उसके बाद ऑपरेंड वन क्या है आपका वन है, माने यानी ए रजिस्टर है, वन यानी ए रजिस्टर, और जीरो जीरो एट क्या है आपका ऑपरेंड टू है। ये कौन डिवाइड करेगा, ये कौन आपका सेपरेट करेगा, यही फंक्शन आपका क्या करेगा, सेपरेट करेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। और पीसी की वैल्यू हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं, मतलब नेक्स्ट वैल्यू जो जो आएगी पीसी की वैल्यू हम हर इंस्ट्रक्शन में क्या कर रहे हैं, इंक्रीमेंट कर रहे हैं, मतलब वन ज़ीरो के बाद वन ज़ीरो वन आएगा, उसके बाद वन ज़ीरो टू, ऐसा नेक्स्ट नेक्स्ट क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है ऑपरेशन, ठीक है। बाकी आपको पता है प्लस एडिशन के लिए माइनस किस लिए यूज़ किया है, सब्ट्रैक्शन, केस थ्री यानी जीरो थ्री किस लिए यूज़ करते हैं, उसके बाद मूव टू रजिस्टर किस लिए यूज़ होता है, मेमोरी का रजिस्टर में मूव होता है, मूव टू मेमोरी का क्या होता है, रजिस्टर का कंटेंट मेमोरी में मूव होते हैं। उसके बाद कंपैरिजन का है, ठीक है, कंपैरिजन का हम नेक्स्ट एग्जांपल में देखेंगे, यहाँ पर हम ये केस यूज़ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। मैक्सिमम ऑफ टू नंबर का हम प्रोग्राम देखेंगे आगे, उसमें हम कंपैरिजन का देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे जीरो सिक्स नंबर की इंस्ट्रक्शन हम यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी ऑपरेशन यहाँ पे जीरो सिक्स नंबर का नहीं है। सिंपली हम ए रजिस्टर में मूव कर रहे हैं, एडिशन कर रहे हैं, उसके बाद फिर से मेमोरी में मूव कर रहे हैं और प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है, आपको थेरोटिकली पता है, ठीक है। वही ऑपरेशन यहाँ पे मैंने दिए हैं, ठीक है। ब्रांच ऑन कंडीशन भी यूज़ नहीं होता यहाँ पे, डिवीजन भी यूज़ नहीं होता, सिंपली एक ही ऑपरेशन परफॉर्म होता है आपका केस वन का जो है एडिशन का, और जीरो फोर का यानी रजिस्टर का, जीरो फाइव का यानी मूव टू मेमोरी का, और जीरो नाइन यानी इनपुट लेने का और प्रिंट लेने का। Simply memory of operand two क्या हो रहा है यहाँ पे, आंसर के जरिए प्रिंट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जीरो जीरो सेवन इस मेमोरी लोकेशन में जो भी वैल्यू होगी वो क्या होगी आपकी, प्रिंट होगी, ठीक है, क्योंकि एडिशन हमने कहा की थी। यहाँ पे देखिए हमने zero five one zero zero seven इस मेमोरी लोकेशन में हमने क्या किया है, एडिशन की वैल्यू कॉपी की है और वही वैल्यू हमने क्या की है यहाँ पे प्रिंट कर दी है, ठीक है। आप यहाँ पे अगर देना चाहिए तो अलग-अलग वैल्यू भी आप यहाँ पे दे सकते हैं, आपका प्रोग्राम रन होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कन्फ्यूजन हो रहा है तो यहाँ पे आप अलग वैल्यू दे सकते हैं, मतलब यहाँ पे आप दे सकते हैं जीरो जीरो नाइन दे सकते हैं, उसके बाद आप यहाँ पे दे सकते हैं जीरो जीरो नाइन प्रिंट कर दिया, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट आपने क्या किया है, वाइल लूप कब तक एग्जीक्यूट होगा, जब तक आपका जीरो नहीं आ जाता, मतलब जब तक आपका ये कंडीशन नहीं आ जाती zero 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 zero, इसमें आपका ऑपरेशन क्या है आपका जीरो जीरो, ठीक है, ऑपरेंड वन क्या है जीरो और ऑपरेंड टू क्या है ट्रिपल जीरो, ठीक है। जीरो आने के बाद केस जीरो में जाएगा, उसके बाद रिटर्न जीरो मतलब आपका प्रोग्राम क्या हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा, मतलब लूप के बाहर आ जाएगा। लूप के बाहर आ जाने के बाद वाइल लूप के भी क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। और इंट रन ये क्या हो जाएगी आपकी आपका फंक्शन क्या हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। प्रोग्राम समझ में आ रहा है। और आपका जो भी आंसर होगा वो कहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, ये फंक्शन में ही प्रिंट हो जाएगा, one zero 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 nine इस फंक्शन में ही आपका प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि वन ज़ीरो ऑपरेशन में हमने क्या लिखा है, प्रिंट लिखा है, ठीक है। हो सके तो इसका प्रोग्राम, इसका सोर्स कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे आपको समझाने के लिए यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। लेकिन मेरे अगर आपने थ्योरेटिकल वो प्रॉब्लम देखा होगा तो इसकी ज़रूरत नहीं है। और हम इनपुट देने के वक्त कौन सी देती है, ऐसी फाइल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइम हमारा प्रोग्राम सेम रहेगा, सिर्फ हमारा क्या होगा, ये इनपुट फाइल हमारी क्या होगी, सिर्फ चेंज होगी। और यहाँ पे देखिए लास्ट ऑपरेशन है हमारा एग्जिट का। यहाँ पे देखिए हमारा जो भी आंसर है वो इलेवन आ गया। फर्स्ट नंबर हमने फाइव, सेकंड नंबर हमने सिक्स दिया, इलेवन आ गया, Addition of two number, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्या है हमारा, चूज़ द नंबर, ठीक है। हमारा ऑप्शन क्या है, अब इन चारों में से हम प्रोग्राम एग्जिट करना चाहते हैं, यहाँ पे इस वजह से फोर दे दिया और हम ना हमारा प्रोग्राम क्या हो जाएगा, केस फोर में आके एग्जिट ऑफ ज़ीरो इस फंक्शन से क्या हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। एग्जिट होने के बाद आपका प्रोग्राम डायरेक्टली क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा उस फंक्शन की वजह से, ठीक है। आई होप आपको प्रोग्राम समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू।